तो दोस्तों मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका Technical Work यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम Extension Board Repair करने वाले हैं। Extension Board में क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती है और उसे कैसे रिपेयर करना है उसके सारे तरीके बताने वाला हूँ। आप किसी भी Extension Board को आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हमें सबसे पहले Extension Board में इसके फ्यूज़ को चेक करना है। क्या होता है, हम Extension Board में लोड ज़्यादा देते हैं जिसकी वजह से फ्यूज़ क्या होता है, ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए फ्यूज़ मैंने निकाला है, यहाँ पर एक वायर होती है अंदर, हीट होने की वजह से वो वायर बीच में ब्रेक हो जाती है जिससे सप्लाई आगे पास नहीं हो पाती। कभी कभार ये वायर कोने से भी ब्रेक हो जाती है जिससे हमें पता नहीं चल पाता है। तो हमें सबसे पहले फ्यूज़ को चेक करना है कि हमारा फ्यूज़ ठीक है कि नहीं। इसके अलावा मैंने एक बल्ब और होल्डर ले रखा है जिससे हम इस फ्यूज़ को चेक कर सकें, और यहाँ पर एक Extension Board ले लिया सप्लाई के लिए। अब हमें क्या करना है, इसे हमें सीरीज टेस्ट लैम्प बनाना है। तो इसके लिए मैंने एक वायर और ले लिया है। हमें क्या करना है, सॉकेट के एक टर्मिनल पे इसे लगाना है। तो देखिए मैंने लगा दिया है। अब हमें होल्डर के किसी एक वायर को सॉकेट के दूसरे टर्मिनल पे कनेक्ट करना है। तो देखिए यहाँ पर इस वायर को लगा देता हूँ। अब हमारा सीरीज टेस्ट लैंप है वो बन गया है। देखिए चेक करते हैं, देखिए हमारा बल्ब जल रहा है। तो इसके दोनों टर्मिनल पे हम इस वायर को टच करते हैं। देखिए जैसे टच किया यहाँ पर सीरीज टेस्ट लैंप का बल्ब जलने लगा। इसका मतलब ये जो फ्यूज़ है हमारा वो ठीक है। अगर यहाँ पर बल्ब नहीं जलता इसका मतलब ये होता है कि हमारा जो फ्यूज़ है वो ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पर हम फ्यूज़ को चेंज कर देंगे जिससे हमारा Extension Board ठीक हो जाएगा। अब बात करते हैं, अगर आपके पास बल्ब होल्डर नहीं है तो इसे चेक करने के लिए आपको क्या करना है, वायर के टुकड़े को हमें फ्यूज़ के एक टर्मिनल पे कनेक्ट करना है और सॉकेट में चेक करना है किस पे हमारी सप्लाई आ रही है। देखिए यहाँ पर टेस्टर जल रहा है, इसका मतलब इस सॉकेट में हमारे इस टर्मिनल पे सप्लाई आ रही है। तो इसी टर्मिनल पे हमें इस वायर को कनेक्ट करना है और फ्यूज़ के दूसरे टर्मिनल पे चेक करना है कि हमारा जो टेस्टर है जल रहा है कि नहीं जल रहा है। देखिए यहाँ पर टेस्टर जल रहा था, इसका मतलब हमारा जो फ्यूज़ है वो ठीक है। अगर यहाँ पर टेस्टर नहीं जलता इसका मतलब ये होता है कि फ्यूज़ हमारा ख़राब हो चुका है। अब हमारे यहाँ पर फ्यूज़ ठीक है तो हम इसे वापस लगा देते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं इस Extension Board में और क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकती है। इसे चेक करने के लिए हम Extension Board को खोल लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने Extension Board खोल लिया है। यहाँ पर देखिए इसमें कुछ वायर हीट होती हुई दिखाई दे रही है। हमें Extension Board में सबसे पहले इसकी केबल चेक करनी है, जो इसमें केबल कनेक्ट हो रखी है वो ठीक है कि नहीं, या फिर इस टाइप का जो थ्री पिन प्लग होता है उसमें क्या होता है वायर हीट हो जाती है और इसमें सप्लाई प्रॉपर आती नहीं है, जिसकी वजह से Extension Board काम नहीं करता है। केबल को चेक करने से पहले इसके कनेक्शन देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो तीन वायर आई हुई है, एक जो ब्लैक वाली वायर है इसे न्यूट्रल मान लेते हैं, वो फ्यूज़ से कनेक्ट होती है। दूसरी वायर जो है वो इस सॉकेट में एक टर्मिनल से कनेक्ट हो रखी है और इसी तरह ये लूप हो रखा है जिससे कि एक न्यूट्रल सप्लाई सॉकेट के एक एक टर्मिनल में पहुँच जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर जो दूसरी वाली वायर है, रेड वाली वायर, यहाँ पर हम इसे फेस सप्लाई मान लेते हैं। ये यहाँ पर स्विच के नीचे वाले टर्मिनल पे कनेक्ट हो रखी है। जैसे स्विच ऑन करेंगे तो सप्लाई क्या है ऊपर वाले टर्मिनल में पहुँच जाएगी, जहाँ पर ये वायर कनेक्ट हो रखा है, सॉकेट के हर टर्मिनल से कनेक्ट हो रखा है, लूप कर रखा है।
यहाँ पर फेस सप्लाई सॉकेट के एक पॉइंट पे पहुँच जाएगी। यहाँ पर जो ग्रीन वाली वायर है, ग्रीन वाली वायर यहाँ पर अर्थिंग के लिए जो कि सॉकेट के ऊपर टर्मिनल पे कनेक्ट हो रखी है। तो यहाँ पर जो हमारे तीन वायर थे, यहाँ पर ग्रीन वाली यहाँ कनेक्ट हो रखी है और ब्लैक वाली फ्यूज़ पे कनेक्ट हो रखी है और ये जो हमारी रेड वाली वायर थी जो फेस सप्लाई मान रहे हैं वो हमारी स्विच में कनेक्ट हो रखी है। अब हम पहले मेन केबल चेक कर लेते हैं केबल हमारी ठीक है कि नहीं। तो इसे चेक करने के लिए हम बल्ब और होल्डर का यूज़ करेंगे। तो देखिए यहाँ पर मैंने बल्ब और होल्डर ले लिया, यहाँ पर वायर कनेक्ट हो रखी है इसमें। तो हमें क्या है यहाँ पर जो एक ब्लैक वाली वायर ये वाली और यहाँ पर जो फेस सप्लाई की हमने रेड वाली वायर ली थी, इन दोनों पे हम चेक करेंगे। तो देखिए जैसे मैंने इस दोनों पे वायर पे टच किया तो हमारा जो बल्ब है वो जल गया। इसका मतलब जो हमारा वायर है ये केबल है ठीक है और थ्री पिन प्लग भी ठीक है। अगर हमारे यहाँ पर बल्ब नहीं जलता इसका मतलब ये होता है कि जो हमारी केबल है वो ख़राब हो गई या फिर थ्री पिन प्लग में ही प्रॉब्लम हो सकती है। हम फ्यूज़ को ऐसे भी चेक कर सकते हैं। हमें क्या करना है, एक वायर को हमें फ्यूज़ के दूसरे वायर टर्मिनल पे कनेक्ट करना है और जो दूसरा वायर है स्विच के नीचे वाले टर्मिनल पे कनेक्ट करना है जिसमें फेस सप्लाई आ रही है। तो देखिए यहाँ पर जो बल्ब हमारा जल गया, इसका मतलब ये है कि जो हमारा फ्यूज़ में कनेक्ट हो रखा है वो ठीक है। अगर यहाँ पर बल्ब नहीं जलता है इसका मतलब ये होता है कि हमारा जो फ्यूज़ है वो ख़राब हो चुका है। तो यहाँ पर आप फ्यूज़ को चेंज करके Extension Board Repair कर सकते हैं या आप चाहे तो डायरेक्ट भी कर सकते हैं। डायरेक्ट करने के लिए क्या करना है, जो यहाँ पर वायर पहले वाले पॉइंट पर कनेक्ट है यहाँ पर इसे निकाल के हमें इस वायर के इस पॉइंट के दूसरे वायर टर्मिनल पे कनेक्ट कर देना है जहाँ पर फ्यूज़ का दूसरा वायर निकला हुआ है। तो देखिए यहाँ पर जो दूसरा वाला पॉइंट था फ्यूज़ का उस पर हम इस वायर को कनेक्ट कर देंगे। तो देखिए मैंने इसे अच्छे तरह से छील लिया है। अब ये फ्यूज़ का जो दूसरा पॉइंट था उस पर हम इस वायर को कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पर इसे कनेक्ट करने से क्या होगा, जो हमारी न्यूट्रल सप्लाई है वो डायरेक्ट हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने इसे अच्छी तरह से कनेक्ट कर दिया। आप चाहें तो इसे सोल्डरिंग भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने इसे कनेक्ट कर दिया है। तो देखिए यहाँ पर न्यूट्रल वायर फ्यूज के दूसरे वायर टर्मिनल पर कनेक्ट हो रखी है, जिससे कि वायर लूप हो रखा है सॉकेट के हर टर्मिनल पे। तो यहाँ पर जो न्यूट्रल सप्लाई है सॉकेट के हर टर्मिनल पर पहुँच जाएगी। यहाँ पर फ्यूज़ की ज़रूरत नहीं है तो यहाँ पर फ्यूज़ को हम निकाल देते हैं। तो देखिए मैंने फ्यूज़ को निकाल दिया है, इसको हम वैसे कवर कर देते हैं ताकि हाथ ना जाए इसके अंदर। तो चलिए एक बार चेक कर लेते हैं जो हमने फ्यूज़ को डायरेक्ट किया है तो इससे हमारा Extension Board वर्क करता है कि नहीं करता। देखिए एक वायर फ्यूज़ में और दूसरा वायर स्विच में लगाते हैं तो हमारा जो बल्ब है वो जलने लगा। एक वायर को हम यहाँ पर स्विच में लगाते हैं, दूसरा सॉकेट में लगाते हैं, तो देखिए जो हमारा बल्ब है वो जलने लगा। अब हम एक एक करके हर सॉकेट के टर्मिनल पर चेक करते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो हमारी फेस और न्यूट्रल सप्लाई आ रही है, इससे हमारा Extension Board वर्क कर रहा है। अब मान लेते हैं अगर आपका जो फ्यूज़ है वो ठीक है, फिर भी आपका Extension Board वर्क नहीं कर रहा है, उस केस में हमें इसके स्विच को चेक करना है। स्विच को चेक करने के लिए हम इसकी सप्लाई को कनेक्ट कर देते हैं। तो हमें क्या करना है, इसका स्विच ऑन करके एक वायर स्विच के ऊपर टर्मिनल पर लगाना है और दूसरा सॉकेट पर लगाना है। देखिए यहाँ पर जो बल्ब जल रहा है, अगर यहाँ पर बल्ब नहीं जलता इसका मतलब ये होता है जो आपका ये स्विच है वो ख़राब हो चुका है।
तो यहाँ पर आप इसके स्विच को चेंज करके भी इसे ठीक कर सकते हैं। अगर आप डायरेक्ट करना चाहते हैं तो डायरेक्ट करने के लिए क्या करना है, नीचे वाले टर्मिनल पर जो वायर कनेक्ट हो रखी है, ये वाली वायर, यहाँ से हम इसे निकाल देंगे और हमें क्या करना है, यहाँ पर जो ऊपर वाला टर्मिनल है उस पर कनेक्ट कर देंगे। इससे क्या होगा, जो इसकी जो सप्लाई है वो डायरेक्ट हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस वायर को निकाल दिया है। अब हमें क्या करना है, इसके स्विच के ऊपर वाले टर्मिनल पे इसे कनेक्ट करना है। देखिए यहाँ पर मैंने ऊपर वाले टर्मिनल पे कनेक्ट कर दिया। यहाँ पर जो हमारा फेज सप्लाई है ये डायरेक्ट हो चुका है। जैसे हम सप्लाई ऑन करेंगे जो हमारी फेज सप्लाई है वो सॉकेट के हर टर्मिनल पर पहुँच जाएगी। तो ऐसे आप अपने Extension Board को डायरेक्ट कर सकते हैं। इस वाली वायर से हमें फेज सप्लाई मिल जा रही है और ऊपर वाली जो वायर है यहाँ पर, इस वाली वायर से हमें न्यूट्रल सप्लाई मिल जा रही है। और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो ग्रीन वाली वायर है यहाँ से टूट गई है, इसे दोबारा ज्वाइन कर देते हैं। यहाँ पर जो वायर है वो छोटी पड़ रही है तो इस पर एक छोटा सा वायर ज्वाइंट कर देते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने एक वायर लगा दिया है। इसे अर्थिंग के ऊपर वाले पॉइंट पर कनेक्ट करना है, सॉकेट के ऊपर वाले टर्मिनल से कनेक्ट करना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने कनेक्ट कर दिया। तो, तो यहाँ पर Extension Board का कनेक्शन हो चुका है। देखिए यहाँ पर जो ब्लैक वाली वायर है वो न्यूट्रल सप्लाई के लिए कनेक्ट हो रखी है, जो कि सॉकेट के हर टर्मिनल पे कनेक्ट हो रखी है, एक एक टर्मिनल पे। यहाँ पर जो रेड वाली वायर है यहाँ पर फेज सप्लाई है, जो कि सॉकेट के हर टर्मिनल पे एक एक टर्मिनल पे कनेक्ट हो रखी है। तो एक बार हम चेक कर लेते हैं हमारा वर्क करता नहीं करता। देखिए यहाँ पर दोनों सॉकेट के एक एक टर्मिनल पे हम लगाते हैं तो हमारा जो बल्ब जल रहा है, इसका मतलब ये जो हमारा Extension Board है हमारा वर्क करने लगा। तो दोस्तों अब आप भी अपने Extension Board को आसानी से रिपेयर कर सकते हैं। अगर आपको कनेक्शन से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम होती है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, जिससे आने वाली मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।